खालिस्तानी hardeep singh nijjar की हत्या के मामले में भारत और Canada के रिश्ते के बीच आई दरार अब और गहरी होती जा रही है। भारत ने हाल ही में Canada के खालिस्तानी आतंकवादी hardeep singh nijjar की हत्या से जुड़े झूठे आरोपों पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। Nijjar की हत्या में भारतीय उच्चायुक्त संजय कुमार वर्मा के शामिल होने के Canada के नए आरोपों के बाद भारत ने संकेत दिए हैं कि बेबुनियाद आरोप लगाने वाले जस्टिन ट्रूडो सरकार और Canada के खिलाफ तेवर और सख्त होने वाले हैं। भारत ने Canada के छह राजनयिक को निष्कासित करने का फैसला किया है। उन्हें नई दिल्ली छोड़ने के लिए सिर्फ पाँच दिनों की मोहलत दी है। बता दें कि Canada द्वारा भारतीय हाई कमिश्नर संजय कुमार वर्मा को पर्सन ऑफ इंटरेस्ट घोषित करने के बाद भारत ने Canada से अपने उच्चायुक्त को वापस बुलाने का बड़ा फैसला किया है। ओटावा की हालिया जांच में भारतीय उच्चायुक्त संजय कुमार वर्मा और अन्य भारतीय राजनयिकों को Nijjar की हत्या से जोड़ने के प्रयास किए गए। Canada के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने पहले ही बिना सबूत के इस हत्या में भारत की भूमिका का दावा किया था, जिसे भारत ने हास्यास्पद और बिना आधार के आरोप कहकर खारिज कर दिया था। जिसके बाद विदेश मंत्रालय ने इस घटना पर कड़ा रुख अपनाते हुए कनाडाई डिप्लोमेट स्टीवर्ट व्हीलर को तलब किया और कहा कि मौजूदा परिस्थितियों में भारतीय डिप्लोमेट्स की सुरक्षा खतरे में है। भारत सरकार ने Canada की सरकार की सुरक्षा प्रतिबद्धता पर भरोसा न होने की बात कही और अपने उच्चायुक्त और अन्य डिप्लोमेट्स को वापस बुलाने का फैसला किया है। Canada ने Nijjar की हत्या में भारतीय एजेंटों के संबंध होने के आरोप लगाए हैं, जिसके जवाब में भारत लगातार सबूत मांग रहा है। विदेश मंत्रालय ने स्पष्ट किया कि Canada ने अभी तक कोई विश्वसनीय सबूत पेश नहीं किया है। भारतीय विदेश मंत्रालय ने Canada द्वारा लगाए गए आरोपों को राजनीतिक लाभ के लिए भारत को बदनाम करने की साजिश का करार दिया है। संजय कुमार वर्मा जो भारतीय उच्चायुक्त हैं, उनका छत्तीस साल का शानदार करियर रहा है और उन्हें जापान, सूडान, इटली, तुर्की, वियतनाम और चीन में सेवा देने का अनुभव है। ऐसे में उन पर लगाए गए आरोपों को भारत सरकार ने अवमानना योग्य बताया है। ट्रूडो की दो हज़ार अठारह की भारत यात्रा के बाद से ही दोनों देशों के बीच रिश्ते नाजुक हो गए थे, जिसे भारत ने वोट बैंक की राजनीति कहा था। अब भारत ने Canada में उग्रवाद और हिंसा को बढ़ावा देने के लिए ट्रूडो सरकार पर निशाना साधा है और ये स्पष्ट किया है कि भारत अपने डिप्लोमेट्स की सुरक्षा को लेकर कोई समझौता नहीं करेगा। विदेश मंत्रालय के सूत्रों ने बताया है कि भारत ने एक तरफ अपने उच्चायुक्त और सभी राजनयिक और अधिकारियों को Canada से वापस बुलाने का फैसला लिया है और दूसरी तरफ Canada के खिलाफ जवाबी कदम उठाने का निर्णय लिया है। भारत ने कनाडाई प्रभारी उच्चायुक्त को तलब कर इसके संकेत दे दिए थे कि उसके लिए आगे की राह आसान नहीं रहने वाली है। सूत्रों ने बताया कि भारत के खिलाफ उग्रवाद, धार्मिक हिंसा, उन्माद और अलगाववाद को ट्रूडो सरकार द्वारा समर्थन दिए जाने के जवाब में आगे कदम उठाने का अधिकार उसके पास सुरक्षित है। बता दें कि अगले साल Canada में चुनाव होने वाले हैं और जस्टिन ट्रूडो को सिख वोट पाने हैं। वैसे तो सिख Canada की आबादी का केवल दो दशमलव एक फीसदी है, लेकिन British Columbia और ऑन्टारियो जैसे प्रमुख क्षेत्रों में वो एक निर्णायक वोट बैंक है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.